कैसे हो दोस्तों, उम्मीद है सभी लोग ठीक होंगे। आज हमारे पास है Redmi Note 11T 5G। आज इस वीडियो में इस फोन का टॉप 50 प्लस Hidden Features या टिप्स एंड ट्रिक आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले इसका डिजाइन देखिए, जबरदस्त डिजाइन है। नीचे की तरफ जो डिजाइन है ये बहुत सारे लोगों को पसंद आएगा। मेरे पास व्हाइट कलर का है क्योंकि मैं मी होम से खरीदा हूं और मी होम में व्हाइट कलर अवेलेबल था। इस फोन में 90 हर्ट्ज का ऑप्शन मिलता है, लेकिन बाय डिफॉल्ट 60 हर्ट्ज इनेबल करके दिया गया है। 90 हर्ट्ज इनेबल करने के लिए सेटिंग में चलिए और यहाँ पे डिस्प्ले में आने के बाद यहाँ पे रिफ्रेश रेट में चलिए और यहाँ पे 90 हर्ट्ज कर दीजिए। 90 हर्ट्ज करने के बाद स्मूथनेस और बढ़ जाएगा और यूज करने में मजा आएगा। यहाँ पे फ्लोटिंग विंडो भी देखने को मिलता है। रिसेंट मेनू में आने के बाद फ्लोटिंग विंडो का ऑप्शन मिलता है। किसी भी एप्लीकेशन को आप फ्लोटिंग विंडो में कन्वर्ट कर सकते हो। ये तो इधर रहेगा, इसके ऊपर से किसी भी एप्लीकेशन को भी आप ओपन कर पाओगे। जैसे कि मैं यहाँ पे वेदर को ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पे देख लीजिए वेदर तो ओपन है, लेकिन उसके ऊपर से यहाँ पे देख लीजिए फ्लोटिंग विंडो भी चल रहा है। तो ये बढ़िया मुझे लगा है। और यहाँ से स्वाइप करने के बाद आप इसको बड़ा स्क्रीन में कन्वर्ट कर सकते हो और यहाँ पे टैप करके कहीं भी आप मूव करवा सकते हो। Note 11T में न्यू कंट्रोल सेंटर दिया गया है, लेकिन यहाँ पे एक जेस्चर्स ऐड कर दिया है। यहाँ से स्वाइप करोगे तो नोटिफिकेशन खुल के आएगा। ये पहले नहीं था, नोटिफिकेशन देखने के लिए इस साइड से स्वाइप करना पड़ता था, लेकिन अभी यहाँ पे ऐड कर दिया है। यहाँ पे स्वाइप करने के बाद आप नोटिफिकेशन देख पाओगे। अगर आप लोगों को ये न्यू कंट्रोल सेंटर पसंद नहीं आता है, अगर आप लोगों को पुराना वाला पसंद है, तो चलिए सेटिंग में सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे नोटिफिकेशन एंड कंट्रोल सेंटर में आने के बाद कंट्रोल सेंटर स्टाइल में आ जाइए और यहाँ पे ओल्ड वर्जन कर दीजिए। अभी देखिए ओल्ड वर्जन आएगा, यहाँ पे न्यू वर्जन चला जाएगा। इस फोन में ऐप ड्रॉयर तो है लेकिन वो इनेबल नहीं है, तो इसको इनेबल करने के लिए दो फिंगर से होम स्क्रीन में पिंच कीजिए, सेटिंग में चलिए, यहाँ पे मोर में जाने के बाद होम स्क्रीन में क्लासिक के जगह ऐप ड्रॉयर कर दीजिए। अभी मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, यहाँ पे ऐप ड्रॉयर खुल के आ गया है और ऐप ड्रॉयर में भी कस्टमाइज कर पाओगे। ये जो तीन लाइन है इसके ऊपर टैप करोगे तो यहाँ पे देख लीजिए मैनेज ऐप कैटेगरीज, यहाँ पे आने के बाद जो जो आप लोग शॉर्टकट या बार रखना चाहते हो वो सब कुछ यहाँ पे आपके हिसाब से आप कस्टमाइज कर पाओगे। ऐप ड्रॉयर में जो बैकग्राउंड है इसको आप डार्क भी कर सकते हो, लाइट भी कर सकते हो या ऑटो में भी कन्वर्ट करके रख सकते हो और इसको आप ट्रांसपेरेंस भी बना सकते हो और यहाँ पे अप्लाई कर देना, अप्लाई हो जाएगा। यहाँ पे बाय डिफॉल्ट बटन देखने को मिलता है, इसको आप जेस्चर्स में भी कन्वर्ट कर सकते हो। उसके लिए दो फिंगर से पिंच करने के बाद सेटिंग में चलिए, मोर में चलिए, यहाँ पे सिस्टम नेविगेशन में आके जेस्चर्स में कन्वर्ट कर दीजिए। अभी मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, स्वाइप करोगे तो जेस्चर्स में कन्वर्ट हो गया है। रिसेंट मेनू में जाने के बाद यहाँ पे देख लीजिए आप लोगों को वर्टिकली सब कुछ दिखाई दे रहा है, लेकिन इसको आप हॉरिजॉन्टल में भी कन्वर्ट कर सकते हो। उसके लिए फिर से होम सेटिंग में जाने के बाद मोर में चलिए, थोड़ा नीचे की तरफ जाओगे यहाँ पे दिखाई देगा अरेंज आइटम इन रिसेंट, इसको हॉरिजॉन्टल कर दीजिए।
अभी देख लीजिए यहाँ पे हॉरिजॉन्टल में आएगा, वर्टिकल में नहीं आएगा। रिसेंट विंडो में यहाँ पे रैम स्टेटस शो नहीं करता है, तो यहाँ पे आके इसको इनेबल करना पड़ता है शो मेमोरी स्टेटस, उसके बाद ही यहाँ पे शो करेगा कि कितना जीबी अवेलेबल है रैम में। और यहाँ पे जो सारे रिसेंट विंडो है ना, इसको आप ब्लार भी कर पाओगे। यहाँ पे ब्लार ऐप प्रीव्यू में जाने के बाद आपके हिसाब से किसी भी एप्लीकेशन को आप ब्लर कर पाओगे। यहाँ पे वाईफाई टेदरिंग का ऑप्शन भी मिलता है। यहाँ पे कंट्रोल पैनल में देख लीजिए वाईफाई इनेबल है और कनेक्ट भी है। थोड़ा नीचे की तरफ आओगे, मैं हॉटस्पॉट को भी इनेबल कर पाऊंगा, मतलब वाईफाई का जो इंटरनेट है वो हॉटस्पॉट के जरिए किसी भी थर्ड पार्टी बंदे को मैं इंटरनेट शेयर कर सकता हूँ। अगर आप लोग चाहते हो कि वाईफाई का पासवर्ड शेयर नहीं करना चाहते हो, अगर आप वाईफाई का पासवर्ड नहीं जानते हो फिर भी हॉटस्पॉट के मदद से आप ट्रांसफर कर पाओगे इंटरनेट को। स्क्रीन रिकॉर्डिंग का ऑप्शन भी मिलता है, इसके ऊपर टैप करके सेटिंग में जाओगे तो रेजोल्यूशन देख लीजिए, फुल एचडी करके वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो। वीडियो का क्वालिटी 60 Mbps तक लेकर जा सकते हो। साउंड सोर्स देख लीजिए, सिस्टम साउंड, माइक या म्यूट भी रख सकते हो। फ्रेम रेट 30 FPS तक यहाँ पे दिया गया है। इस फोन में डार्क मोड को भी थोड़ा सा इंप्रूव कर दिया गया है। डार्क मोड को इनेबल करोगे, हालांकि यहाँ पे एमोलेड डिस्प्ले नहीं है, उतना अच्छा डार्क नहीं मिलेगा, लेकिन काफ़ी अच्छा डार्क मिलता है, हर जगह में डार्क हो जाता है। और सेटिंग में जाओगे तो बिल्कुल डार्क यहाँ पे दिखाई देगा। तो एमोलेड डिस्प्ले नहीं है फिर भी डार्क मोड में बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट किया है। इस फोन में वीडियो टूल बॉक्स का एक बहुत अच्छा फीचर्स दिया है, उसके लिए सेटिंग में जाना पड़ेगा, स्पेशल फीचर्स में आइए और वीडियो टूल्स बॉक्स में चलिए। इसको इनेबल करने के बाद आपको ऐप को सिलेक्ट करना पड़ेगा कि आप कौन सा ऐप के ऊपर ये वीडियो टूल बॉक्स को इनेबल करना चाहते हो। मैं यहाँ पे यूट्यूब कर देता हूँ। यूट्यूब में जब आप किसी भी वीडियो को प्ले करोगे तो साइड में एक बार खुल के आएगा, यहाँ से स्वाइप करोगे तो ये बार दिखाई देगा और यहाँ से स्वाइप करने के बाद play video with screen off दिखाई देगा। इसको इनेबल करने के बाद अगर आप YouTube video देख रहे हो और आप स्क्रीन ऑफ कर देते हो तो बैकग्राउंड में म्यूजिक चलता रहेगा, मतलब जो प्ले हो रहा था उसका वॉइस आपको सुनाई देगा। तो ये बढ़िया फीचर्स है। बहुत सारे लोगों को गाना वगैरह सुनना होता है, MP3 वगैरह, तो यूट्यूब से चला देते हैं, लेकिन आप यहाँ पे स्क्रीन ऑफ करके भी यूट्यूब का गाना वगैरह सुन सकते हो। और ये यूट्यूब का एक प्रीमियम फीचर्स है जो कि फ्री में दे रहा है। इस फोन में वाईफाई के अंदर भी एक अच्छा फीचर्स दिया है। सेटिंग में जाने के बाद जब वाईफाई में जाओगे तो वाईफाई असिस्टेंट में जाने के बाद बेस्ट नेटवर्क ऑटोमेटिकली दिखाई देगा। इसको इनेबल करने के बाद अगर आपके वाईफाई का इंटरनेट थोड़ा सा स्लो है तो ऑटोमेटिकली मोबाइल डेटा के साथ एडजस्ट करके इंटरनेट हाई प्रोवाइड करेगा। इस फोन में डबल टैप करके आप स्क्रीन का लाइट ऑन भी कर सकते हो, तो उसके लिए आपको सेटिंग में जाना पड़ेगा और यहाँ पे लॉक स्क्रीन में आने के बाद डबल टैप टू वाइक और टर्न ऑफ स्क्रीन, इसको इनेबल कर देना, ये फीचर्स को आप इस्तेमाल कर पाओगे। उसके साथ ही साथ रेज टू वाइक है, इसको इनेबल करने के बाद फोन ऐसा पड़ा है, अगर फोन को उठाते हो ऑटोमेटिकली स्क्रीन का जो लाइट है वो वाइक अप हो जाएगा।
और उसी के साथ एक अच्छा फीचर्स है wake lock screen for notification, मतलब जब नोटिफिकेशन आएगा स्क्रीन का जो लाइट है वो वाइक अप हो जाएगा, मतलब लाइट जल जाएगा। इस तरीके से मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, इस तरीके से लाइट आ जाएगा और इसको वाइक अप कहते हैं। लॉक स्क्रीन में ही लॉन्च कैमरा का एक शॉर्टकट दिया गया है। थोड़ा नीचे की तरफ आओगे यहाँ पे लॉन्च कैमरा का ऑप्शन दिखाई देगा। इसको इनेबल करने के बाद लॉक स्क्रीन में अगर जो वॉल्यूम डाउन बटन है इसको आप डबल प्रेस करोगे तो यहाँ पे कैमरा ओपन हो जाएगा। तो कैमरा का एक बहुत अच्छा फीचर्स है। यहाँ पे सनलाइट मोड भी देखने को मिलता है। सेटिंग में डिस्प्ले के अंदर यहाँ पे ब्राइटनेस लेवल में जाओगे तो सनलाइट मोड दिखाई देगा। आपका जो ब्राइटनेस है ऑटोमेटिकली ब्राइटनेस वो अगर ऑफ भी रहता है, अगर आप बाहर जाते हो फोन डिटेक्ट करके ऑटोमेटिकली ब्राइटनेस को हाई कर देगा, जो कि सनलाइट मोड बहुत काम का है। डिस्प्ले के अंदर रीडिंग मोड भी देखने को मिलता है, बहुत बढ़िया फीचर्स है। इसको मैं ज्यादातर रातों में यूज करता हूं। अगर इसको आप रातों में यूज करोगे तो आपके आंखों को दर्द नहीं पहुंचेगा। और इसको शेड्यूल में भी लगा सकते हो कितने टाइम से कितने टाइम तक चाहिए। इसके ब्राइटनेस को भी आप एडजस्ट कर पाओगे। रीडिंग मोड के अलावा और भी एक बढ़िया फीचर्स है डिस्प्ले के अंदर, जो कि कलर स्केल। यहाँ पे देख लीजिए, जब अगर आपके कलर विविड में सिलेक्ट रहेगा तो नीचे की तरफ जाओगे बहुत सारे बहुत तरीके से कलर को आप डिस्प्ले में लगा सकते हो। आपको जो पसंद आता है उस तरीके से यहाँ पे आपको कलर रख सकते हो। और यहाँ पे स्टैंडर्ड, यहाँ पे सैचुरेटेड, बहुत कुछ ऑप्शन दिया गया है। यहाँ पे मल्टीपल मीडिया सोर्स भी दिया गया है। उसके लिए साउंड एंड वाइब्रेशन में आने के बाद थोड़ा नीचे की तरफ आओगे, यहाँ पे साउंड असिस्टेंट दिखाई देगा। और यहाँ पे देख लीजिए media sound in multiple app, मतलब आप एक ही मोबाइल में बहुत सारे एप्लीकेशन से एक साथ बहुत सारे साउंड को इनेबल कर सकते हो। मान लो आप यूट्यूब में गाना सुन रहे हो, ऊपर से आप अगर MP3 यहाँ पे चलाते हो तो क्या होता है, यूट्यूब का गाना बंद हो जाता है। लेकिन इसको इनेबल करने के बाद यूट्यूब का गाना भी प्ले होगा और ऊपर से MP3 का जो साउंड है या जो गाना आप नोटिफिकेशन बार से इनेबल करोगे दोनों ही साउंड आता रहेगा। मल्टीपल ऑडियो सोर्स यहाँ पे आके आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। साउंड एंड वाइब्रेशन के अंदर यहाँ पे आप लोगों को साउंड इफेक्ट भी दिखाई देगा। अगर आपके हेडफोन रहेगा तो यहाँ पे आप एक्यूलाइजर को भी इस्तेमाल कर पाओगे, जो कि कमाल का फीचर्स है। बिना हेडफोन के आप यहाँ पे एक्यूलाइजर को इस्तेमाल नहीं कर पाओगे। यहाँ पे हैप्टिक फीडबैक दिया है, आपके हिसाब से इसको इनेबल कर लेना और मैं इसको बहुत यूज करता हूँ। और इसका जो लेवल है या ज़्यादा या कम उसको आप एडजस्ट भी कर पाओगे। मेरा वाईफाई में कनेक्ट है लेकिन यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा है कि कितना स्पीड दे रहा है, तो वो दिखाने के लिए यहाँ पे नोटिफिकेशन एंड कंट्रोल सेंटर में आने के बाद यहाँ पे स्टेटस बार में चलिए और यहाँ पे दिखाई देगा कनेक्शन स्पीड। अभी देख लीजिए यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि कितना स्पीड यहाँ पे दिखाई दे रहा है। और ये जो बैटरी का परसेंटेज है इसको आप बाहर भी कर सकते हो, जैसे कि यहाँ पे बाहर दिखाई दे रहा है, तो आपके हिसाब से ये सब कुछ एडजस्ट कर पाओगे। स्टेटस बार के अंदर आप नॉच को हाइड भी कर सकते हो। बहुत सारे लोगों को ये नॉच पसंद नहीं है, तो यहाँ पे हाइड कर दीजिए, वो बिल्कुल हाइड हो जाएगा। यहाँ पे देख लीजिए बिल्कुल हाइड हो गया है, लेकिन मुझे नॉच पसंद है। रेडमी के हर फोन में यहाँ पे थीम स्टोर दिया जाता है, तो थीम स्टोर में जाने के बाद बहुत सारे थीम यहाँ पे दिखाई देगा। यहाँ पे बहुत सारे प्रो वर्जन है और बहुत सारे फ्री का वर्जन भी यहाँ पे दिया है। तो आपके हिसाब से किसी भी फ्री वर्जन को आप यूज कर पाओगे होम स्क्रीन के लिए भी और लॉक स्क्रीन के लिए भी। रेडमी के फोन में एक बहुत बढ़िया फीचर्स है जो कि है मल्टीपल फेस अनलॉक। मैं आप लोगों को दिखाता हूं। पासवर्ड एंड सिक्योरिटी में चलिए, फेस अनलॉक के अंदर जाने के बाद पासवर्ड वगैरह डालना होता है और एक फेस आईडी यहाँ पे इनेबल है, उसके बाद भी आप दूसरा फेस आईडी को इनेबल कर पाओगे। बढ़िया फीचर्स है। पासवर्ड एंड सिक्योरिटी के अंदर और भी एक बढ़िया फीचर्स है जो कि प्राइवेसी प्रोटेक्शन। यहाँ पे आने के बाद पासवर्ड वगैरह सिलेक्ट करना पड़ेगा, आपके हिसाब से आप क्रिएट कर लेना। उसके बाद फोटो, फाइल, नोट्स, बहुत कुछ को आप यहाँ पे छुपा सकते हो या पासवर्ड की मदद से हाइड भी कर सकते हो। किसी भी ऐप को भी आप हाइड कर पाओगे। ऐप्स में जाने के बाद ऐप लॉक में चलिए और यहाँ पे पासवर्ड वगैरह सिलेक्ट करना पड़ेगा। उसके बाद जो भी आप ऐप लॉक चाहते हो, मतलब ऐप को लॉक करना चाहते हो फिंगरप्रिंट पासवर्ड के जरिए, तो यहाँ पे आके सिलेक्ट कर लेना। और यहाँ पे ऐप को हाइड भी कर पाओगे। हिडन एप्लीकेशन में आने के बाद किसी भी एप्लीकेशन को आप हाइड कर पाओगे। ऐप के अंदर यहाँ पे डुअल ऐप का ऑप्शन भी देखने को मिलता है। यहाँ पे बहुत सारे ऐप को आप शॉर्टकट में, मतलब डुअल ऐप में कन्वर्ट कर सकते हो। बहुत सारे फोन में क्या होता है कि मैसेंजर का ऐप सिर्फ होता है, लेकिन इस फोन में ऐसा कुछ भी नहीं है। कुछ भी ऐप को आप डुअल ऐप में कन्वर्ट कर पाओगे। इस फोन में जेस्चर शॉर्टकट भी देखने को मिलता है, उसके लिए एडिशनल सेटिंग में चलिए। उसके बाद यहाँ पे दिखाई देगा जेस्चर्स अ शॉर्टकट। यहाँ पे देख लीजिए take a screenshot, launch camera, torch to touch. यहाँ पे देख लीजिए double tap to fingerprint sensor करोगे, यहाँ पे टॉर्च इनेबल हो जाएगा, कंट्रोल सेंटर, बहुत कुछ है, आपके हिसाब से आप करके देख लेना। एडिशनल सेटिंग के अंदर वन हैंड मोड भी देखने को मिलता है। इसको इनेबल करने के बाद इस तरीके से अगर आप स्वाइप अप करोगे तो वन हैंड मोड इनेबल हो जाएगा। जो लोग वन हैंड मोड में यूज करना चाहता है उन लोगों के लिए एक कमाल फीचर्स है। थ्री फिंगर से आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो और स्क्रॉल में क्लिक करने के बाद आपके हिसाब से आप जितना भी चाहो लॉन्ग स्क्रीनशॉट करके डन भी कर सकते हो। लॉन्ग स्क्रीनशॉट खोल के आ जाएगा और इसको आप एडिट, क्रॉप, यहाँ पे बहुत कुछ कर पाओगे। इस फोन में सिक्स जीबी का रैम तो दिया है, लेकिन आप थ्री जीबी तक एक्सटेंड कर पाओगे, तो उसके लिए आपको एडिशनल सेटिंग में जाना पड़ेगा। यहाँ पे देख लीजिए मेमोरी एक्सटेंशन में आने के बाद इसको इनेबल कर दीजिए। तीन जीबी नहीं दो जीबी तक आप एक्सटेंड कर पाओगे। और मैं आप लोगों को बता दूं ये जो रैम है ये स्टोरेज से लेगा, तो बेहतर होगा ये कि ऑफ करके रखो। होम स्क्रीन में किसी भी एप्लीकेशन के ऊपर टैप करोगे तो यहाँ पे देख लीजिए बहुत सारे शॉर्टकट खोल के आ जाएगा। मैं यूट्यूब के ऊपर टैप करके रखा हूँ, आप यूट्यूब के अंदर ना जाके डायरेक्टली ये सारे शॉर्टकट में बहुत आसानी से जा पाओगे। फाइल मैनेजर में आने के बाद बहुत सारे एप्लीकेशन यहाँ से भी आप हाइड कर पाओगे। यहाँ पे थ्री डॉट में क्लिक कर दीजिए, यहाँ पे प्राइवेट फाइल का ऑप्शन दिखाई देगा, न्यू पासवर्ड वगैरह क्रिएट कर लेना। उसके बाद पिक्चर वगैरह को यहाँ से ही आप हाइड कर पाओगे। कैमरा के अंदर बहुत सारे फीचर्स मिलता है, लेकिन ये वीडियो बहुत लंबा हो गया है, इसीलिए मैं कैमरा के ऊपर डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा कि कैमरा का टॉप टिप्स एंड ट्रिक, तो मैं एंड स्क्रीन में दे दूंगा या कार्ड में दे दूंगा। ये वीडियो खत्म होने के बाद वो वीडियो देख लेना।
टॉप टेन फीचर्स कैमरा के बारे में। उम्मीद करता हूँ ये टिप्स एंड ट्रिक आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करना। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले फ्रेश वीडियो में, तब तक मचाते रहो।